हेलो दोस्तों नमस्कार, आज हम लोग जिस विशार में चर्चा करने जा रहे हैं, ये किसी भी जात्र के लिए बहुत ही महतुपूर जानकारी है, क्योंकि ये हर जात्र अपने जीवन में सफल होना चाहता है, पर सफल होने के लिए एक सही तरीका होना चाहिए, जब तक आप सही तरीके से पढ़ाई नहीं करोगे, आप सफल नहीं होगे, तो आइए चलिए हम इसी पर आज बात करते हैं, सबसे पहले आपको मैं एक उधारण दूँगा, माल लिए एक मिश्टर ऐसा है, अर्दार मिश्टर स्मार्ट, और एक है मिश्टर नौर्मन, ये हर काम को बड हो भी सफल होता है, वो अलग काम नहीं करता है, वो काम को अलग तरीके से करता है, अर्दार सही तरीके से करता है, तो चलिए मैं चलता हूँ, माल लिए मैंने इसको भी एक पिर्ण दिया, काटने को मैंने कहा, एक पिर्ण लगा हुए इसको काटो, दोनों को एक पिर्ण द करका पेड़ कातों कि मिस्टर नॉर्मल ने कुळाड़ी उठाई पेड़ कातने लग दे और इन्हों ने पांच हंटे में पेड़ काती लिय तुर्मा क्या किया इन्होंने सबसे पहले कुलाड़ी पेड़ धार लगाई तो इस कुलाडी में कम धार थी, इन्होंने बिन धार के चलाना चालो कर दी, फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये देखा कि पेड किस साइड जादा जुखा, उसके बिप्रिस साइड इन्होंने कुलाडी चलाना चालो किये, ताकि जल्दी कटे, इन्होंने थोड़ी दि अब ये क्या है चलिए ये जनाब ऐसे चलेगा मालीजे बीचों प्यास लगी होगी तो फिर पादी पीने गाए होगी या भूग लगाई होगी तो इस चमता का मुग होगी काम करने की लेकिन ये सब तायरी करते के अब ये पेड़ काट कितने लेगा इससे तो कमी समय में काटा है इसने क्लगा लगा लिए तो सोड़ी दिमार्य बक्स लगाया और क्रामी की इस इसने महनत तो बहुत जादा की है जादा पर क़ो रगान की लगा या ऑख चैंब अ कि इसने क्या किया कि महनत कम पर रिजट अच्छा है ठीक तो भाई क्या होगा फिर ये मिश्टर ठीक तो दास हो जाएंगे और ये कि इन्होंने सब कुछ समझ के काम किया पर इन्होंने सारा काम बिना सोंचे किया क्यों इसी को कहते हैं इसी तरीके को कहते हैं method ठीक है अर्था इसी को कहेंगे हम smart study अगर इस example को हम किसी एक तायरी करने वाले चाहते से जोड़ दें तो इसी को कहेंगे smart study और इसको कहेंगे hard study रिजर्ड जीरो रिजर्ड पॉजिटिव क्लियर अब यह सवाल यह उठता है कि क्या बस smart study होने जलू यह क्या तो आप लोगों कि मैंने आगया होगा है जब कम पढ़ाई करेंगे तो यह कम पढ़ाई मतलब यह होता है smart तरीका ऐसा नहीं संजो माली यह कड़का है यह बहु और क्या करता है सो नवर लाता है है on यह मारिजे सेवोने परता है माली यह सौबढ़ लाता कि लेकिंन एक सक्संट ca यह मार्ट वीए ही हमार्ट भी यह तो यह कैरे यह पांस बने प estoy कि पर और पास संब लाईगा कि बहुत है इस और बेने यह आला करते है आई अब सेलेक्सान नहीं इसका होगा इसका होगा मैरेड़ बनेगी दिछीका होगा जाएं और जो सबसे भेटर लोगाँ सबोडी कवेध में दोन सबसे भेतर जांब राख कोई पैदा नहीं होता तो खुद को आपको बहतर करना होगा, उसके लिए आपको क्या करना होगा, सही तरीका अपनाना होगा, अर्थार मिश्टर नॉर्मल से मिश्टर स्मार्ट बनना होगा, आपको परस्नालिटी अपनी चकनी होगी, निखार दी होगी, चुकि हम लोगों की स्कूलिंग जो होती तो उनका क्या होता है प्रश्णार्टी बदर जाती है अब क्या जो लड़के रह गए नॉर्मल यूश्टी में नॉर्मल कॉलिज में पढ़ा ही करने छोड़ देए या बड़े सपने देखने छोड़ ऐसा नहीं है सुधार किया जा सकता तो आए हम लोग सुधार करते हैं अब देखे कैसे करते हैं सुधार जो मैंने आपको उधारन बता है नॉस उधारन को लेके यूपीएस्टी के जीवन से जोड़ दीजे जो चात्र है यह तो हर इंजाम के लिए बात सही है पर चुकि मैं में में लिए यूपीएस्टी वाई यूपीएस्टी से जोड़ा चलिए हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे प्लानिग मैं आपको यह स्मार्ट इसटेडी का क्या क्या तरीका होता है जो कि हमें यह समय का मैं इस लिए मैं आपको मुख्य मुख्य बाते बताओं विश्टत चर्चाइद के लिए आप मुझसे नीशे दिये गए कमेंट बॉक्स में या तेली ग्राम से पूछ सकते हैं अब देखिए एक्जाम की डिमाइड हमें समझना है जैसे माल लिए कोई साथ मिनट में हमें आंसर लिखना होता है तो हमें इसकी तैहरी करती होगी अगर हम इसकी तैहरी नहीं करेंगे और माली तिक हम पढ़ते रहेंगे और जब रिख्याम देने जाएंगे तो रहां लिख नहीं पाएंगे तो क्या बात कई तैहरी आती आपने माली ये दो साल खूब पढ़ा सब आता है आपको सब जानता है यह लेकिन जब आप क्या करें जब आप लिखने बैठें तो यह बता दूँ आपको कि लिखना और याद करना दोनों अलग है यह फैक्ट है और यह इस्किल है अगर अगर आपको में एक उधारण दादू 10 साल व्यवला सिखाऊं किताबों में कि यह नियम से तैड़ते हैं ऐसे तैड़ते यह तो तैड़ता जाता है और फिर आपको जितने नोड़ से दे कि आपको नदी में किरा हों आप 8 मिनट नई तैर पाऊगे क्योंकि उसके लिए अलग दिमांड तो हमें क्या है सबसे पहले एक्जाम की डिमांड को समझना मैं आपको कुछ उधारणों के द्वारत संध्या रहा हूं अभी यह नहीं बता रहा हूं कि एक्जाम की तयारी कैसे हुपती है कुछ काम आप लोग भी करिएगा मर्स में आपकी घर्ड कर दूँगा जैसे क्या मैं मान लिए और मैं आपको दो धारता हुपती हाँ ऐसे जो दलर का तीन सार पड़ता है यह मेंस का एक्जाम देने जाता है ना तो इस तीन घंटे में फेल हो जाता है कि और कम नंबर आते हैं फिर कहता है मैंने पढ़ाई तो खूब की थी हुआ क्यों कुछ नहीं तो आपको समय आगे किसकी गलती है फिर दूसरी बात हम चलते हैं प्लानिंग की तहिती हमें एक्जाम का यह भी पता होना चाहिए कहां से क्या पूछा जाता है जैसे मैं आपको एक और उधान रहता हूं जैसे माल लिए कंपनी है जैसे माल लिए कोई सॉफ्वेयर कंपनी है कि इसममें इंटरव्यू हो रहे है एक सद्रोगे नहुट है मिच्टर सी और माल लीजिए एक मिच्टर दॉरवल है और एक मिच्टर इसमार्श यह दोन हैं जाते हैं दोनों को यसमान पता चला दोनों के पास एक दिन रहयर है प्रांदरिक के इस को जा होगा हो तो इसको इसका आत्मिस्वास्या होगा प्रभक नहीं थे सब्सक्राव सब्हार सुनेराई इसका तो इंस्वास्या कोंफिदेंस झाइंटर्वीव और देनर धिक्ष खराम आप जाएगा और इसका क्या हाल होगा है तोड़ी रोए रखी है है तोड़ी गुस्ता अब मिश्टर एक क्या करेंगे इसमार यह देखेंगे कि इसने पहले कभी इंटर्व्यू दिया है लिया तो बहुत गई तो यह सुचेगा कैसे कुरूशन करता था उसको पता चल गया कि मांनो इसको कुर्चर बहुत प्यारा है कि यह कल्चर से कुष्ट्टे जोड़के पूचता है यह अगर इसको अंसर समया कुल्चर का यूज़ कर दे तुध बड़ा खुस हो जाता है इसको इंडियन कल्चर बहुत अच्छा लगता है आली इसको यह पता चल गया मिश्टर एसको क्योंकि इसके कली वरी से पूछा अब यह क्या करेगा यह सांग को बैठेंगे मलबसूट पहले प्लानी कली प्लानी फिर बैठेंगे यह देखें कि सॉफ्ट्वेर को कैसे कल्च वहाँ तो मिश्टर क्यों कि खोश ओगए ये और ये दोनों में तरस शंजाने ऐसे हैं व्लोगों को यूपी अशीक के बारे में जाना है कैसे प्री में कैसे में से कैसे इंटर्वीव में बात करते हैं तो यह सब्ललाइक तभी आपनी लाइन निकाल पाओंगे वरना चा यूपिएसी के डिमार्ड है कि अपने आप से जूड़ बोल लगा तो आप डिसाइड कर दो आपको क्या करना है दूसरी बात यह हुग आप लानी इसी नेक्स में हम कम ठीक है प्रोडेक्टिविटी प्रोडेक्टिविटी इसमार्ट इस्टिटी का सबसे में बात होती है उस तो आप देखियो कम मेंदर भी जादा पाने रचेक्ट आपको बताओ तरीका जैसे माली जी आप साल बर पढ़ते हो एक ऐसा इस्टुडेंट है जो रोज पढ़ता है और सुडास साल माली जन्वरी फर्वरी मार्च अप्रेल मैं जून जुलाई माली जी ठीक इतना इसको बुर्वरी माली जोगर्फ्य की पढ़ लिए ठीक कल्चर की बुक पढ़ लिए साइस्स की बुक पढ़ लिए और करेंट पढ़ लिया अब क्या हुआ अमाली जो को यह environment इतना पढ़ लिया अब यह बना जब exam देगा तो क्या करेगा यहाद होगा इसको चलो पासी म तो जब इतने महीने में इसको सब घुल जाएगा और इसको फिर पूरा का पूरा पढ़ना होगा मतलब इसने यहां पर पढ़ा होगा रोज 10 गंटे अगर पढ़ा होगा तो करीद इसकी 500 हंटे की पढ़ाई बरवाज हो गई अर्था इसकी जनवरी और फरवरी पूरी वेश से पढ़ना तो मैं आपको इतना बता दू कि आप जो पढ़ा करते हो उस पढ़ाई का तरीका जैसे तो यह तरीका है यह तरीका बिल्कूल गलत है और दूसरा आपना कुछ यह रटते हो ठीक है रटने से क्या होता है UPSC और UPSC कभी नहीं निकलेगा रटने से यह मैं पढ़ें आपके दिमांड की छ्खमता अटा आप कितने जल्दी सोच सकते हो पिसी भी विशा के बारे मैं आप कितनी जल्दी चार से पांच बाते सोच ती इसका एक्जाम है तकि जब आप रटते हो तो आप उसकी दिमांड से जा रहा है दूर और आपका कभी सील करना चा और जिसकी आपको दिमाग की छमता बढ़ाए तो इसके लिए मैं एक बात बताओं जैसे आपको आप लगातार मत पढ़ो 45 मिनिट पढ़ो और 15 मिनिट उसी को दिवीजन करो जैसे मालो आपने दार्विन का थियोरी पढ़ी अब इस 15 मिनिट में इसको सोचो और उसको पढ़ी आपको दिमाग तेज हो रहा है आपकी सोचने की छमता बढ़ रही है जब आप तीन घंटे जाम दोगे ना तो तब दिमाग चलेगा आपको और यही काम आएगा प्लस फंद्रा मेडियम आपने रिवीजन किया तो आपको यह चीज अब भूले की नहीं अब आपको क्या होता एक घंटा पढ़ते हैं फिर चाय पीने निकाल जाते हैं और चाय पी गया आते हैं तक तक यह भूल गया होता और आपको यह लगता है आज पढ़ाई करनी है उसके बाले में सोचना है पढ़ना कम है सोचना ज्यादा है जब आप उसको देनिक जीवन अपने उधारण से जोड़ते होना तो कभी चीज बूलती नहीं है फिर जब आपने पढ़ लिया फिर नाट भी आप सोने जा रहे हो तो एक तो आपका सोने समय स सबसे परन धर्म में वाटसप चेक करना उस धर्म को जब पूरा कर लो तो उसते बाद आप जो भी दिन भर में पढ़ा है जो यो पंदर पंदर मिन का है उस सब याद कर लो आपको सब याद आ जाएगा और जो नहीं याद आएगा उसको सुबह उठके एक बार फिर देख होता है बस उस दिमाग का कैसे यूज करना है यह मैटन है फिर सुबह उठो सुबह उठके समय आप जब ब्रस कर रहे हो चाय बना रहे हो तब भी पढ़ो उसको सोचते रहो बे मतलब बाते करने से कोई फाइदा नहीं और किसी काम आपके नहीं आएगी उससे निगेटिव तो इस तरह को क्या करना है फिर मानलो हर संडे को आपको रहे को 11 करना है और हर महिने में भी 30 वर 31 को तो आप जो भी जनुआरि वि sun फड़े हो एसमय को याद रहेगा नहीं 2 प्रृड़ी तो इस तरह आपको अपनी प्तिकठीम एक प्रॉड़ादी हो Days फिर आपको देखे प्लानिंग एक ऐसे भी करनी है ठीक है यो प्रोडक्शन के अंदर करती है कि आपको अपने हर महीने का पूरा सेड्यूल बना लेना है पहले से कि इससे विए आपको क्या उओना डिसाइड रहेगा सबकुछ प्लस जो आपको नाहिए और इसमें करते रहें सुधार भी करते रहें यह नहीं कीजिदय अगर मालोग्ट सुधार में कर तो मतला इसको फॉलो नहीं कर रहें हखना आप इसको बढ़ो भृष्चे का चकीड़ों मैं आपको यह पढ़ना है फर लिवली में पुरज़ें पढ़ना है अब добрारी इंगे इसा थीりंआ कि परदे पढ़ना है तो अब तनाव हुआ तो चोड़ो फिर मूवी देखने चलते हैं अब मूवी देखा तो किताब पूजी तरह से भूल रहें छोड़ो यार कभी और पढ़ेंगे फिर मोटीवेशन आएगा तब पढ़ेंगे अब उककाव आता है एक मही देर होएगा पता नहीं हमें हर दिन का सेडूल बनाना राख और सोते समय अगले दिन का पूरा डिसाइड कर लेना है कि अगले दिन ये ये करेंगे और सुबह से उसमें लग जाना है इससे आप मिन सब खुश रहो गे और जितने खुश रहों कि उतनी इच्छी पढ़ाई होगी आप तो याद है ना कि टेबल के लिए नहीं बनाना इंटल्डू अपने लिए बनाना है आप टेबल में बनानी चिपका देते हो तो फिल खतम ऐसा नहीं है कुछ लोग तो मैर पर लगाया कि ऐसे चिपका देते लेकिन कभी नहीं देखते लेकिन ऐसा महाल बनाएंगे कि सामने वाला परिशान होता है तो खुद से जूट नहीं बोलना दूसी बाद आप यह सब फॉलोग करेंगे तो आपको चीजी याद रहेंगे थोड़ी ना पढ़ते समय आपको क्या करना है कम पढ़ना ज्यादा यूज करना है उसमें जितनी कम जानकाली रखोगे और जितना उसको खाली रखोगे उतना एक्तिव रहेगा और नए नए आइडिया आएंगे तो ज्यादा नहीं कि यह किताब भी पढ़ लो किताब भी पढ़ लो दुकान गए तो दस रुपा का यह नोट्स मिला ले लो यह ले लो ऐसा कुछ नहीं है हम लोग देखते हैं कि यूटूब में यह टीचर पढ़ा रहे हो टीचर पढ़ा रहे कई जाएगे जानकारी यारे एक कोई जा रहा कुछ काम कर नहीं एग हो मैं किसी एक चैनल को फालू कर को आपने दिमाग कि लोग कशा कम भरो जितना कशा कम होगी तो फिर ये काम कैसे करेगा तो मेरी भाई बढ़ा को जानकारी के लिए बता दू आप दिमाग में ना कम जानकारी को रखोगे उसको ज्यादा यूज कर लोगे जैसे मान लिए कि आपके पास इतनी जानकारी है इतना information है लेकिन जो आप 3 गन्टे गया ना इस में से आप उसको इतना यूज कर पाव रहे हैं लेकिन एक स्मार्ट लड़का होगा तो क्या करेगा इतनी जानकारी होगी और उसको इतना यूज कर लेगा क्योंकि उसका दिमाग active है कैसे मैं एक उधार होता हूं ठीक जैसे मा बहुत ग्यांपल बताता हूं, जैसे मालने लोग 2% है, भारत में विष्ट की जमीन है, मालने जो धराताल है, 2% है, मालने भारत का शेतफ़ल, विष्ट के शेतफ़ल का 2% है, तो मालने ये अरिया है, ये डेटा है, अब एक नॉर्मल लड़का होगा, तो तब इस डेटा का यूज करेगा, यब कुछा जाएगा, तो पूछा जाएगा, तो पूछा जाएगा कि भारत विष्ट के कितना परसेंट, शेत्रफल को अपने पास रखता है, तो लोग कहें 2%, अब खुस हो जाएगा, एक नॉर्मल इंसान, इस डेटेगा क्यों यही पर यूज करेगा, प अब खुस है, अगर आजाएगा कभी कि अर्व, नगरी कराण को लेकर क्या समस्या है, तो वहां भी इस डेटा करेगा, कि 2% है बस जमीन, कहा नगर बसान, अगर मालो कभी गरीबी को लेकर आगिया, तो और कहनेगा कि 2% है जमीन, लोगों के पास मकान मकान के लिए समस्या तो अठारा परसेंट चल संख्या है ना बाइपाँ, अठारा परसेंट को दो परसेंट में कैसे मैनेज करेंगे, रिसोर्स का में, वन्ना सब कोई खेती कर लेता तो गरीबी न रहता, यह ठीक है, मालो भूनी सुधार में आनिया करें, तो भी आ जाएगा, कि दो परसेंट है अगर हम इसका अच्छे से यूज नहीं करेंगे, तो बड़ी समस्या आजाएगी, ठीक है, कभी भूखमरी का आविया, तो पता चलेगा, दो परसेंट जमीन है, खाद जो सुरच्छा कमजोर है, इसलिए बड़ी की समस्या, तो अभी इस दो परसेंट को हमने कई जगे तरवार चलाना कैसे है यह नहीं पता, तो उस तरवार का क्या मदलबाद के लिए बोज है, तो ये बात आपको समझ में आई होगी, ठीक है, फिर दूसरी बात, एक चीज़ जैसे मैं आपको बताऊं, चीज़ यह को ट्रिक याद करने ही, देखें, हाट जखें ट्रिक नही तो एक स्टोरी के तौर पर पढ़ो, क्योंकि आप जब फैक्ट फैक्ट पढ़ते हो, जैसे मार्लो एक दो तीन, चार पाँच, छे साथ, आट, नौ, दस, एक सब फैक्ट है यह मार्लो अलाग अलाग, लेकि जब आप एक स्रीज पढ़ लेते हो, तो आपस में सब जुड तो आपको याद रहता है, जैसे आपको फिल्म देखते हो, तो आपको पूरी फिल्म याद रहती है, लेकि जब उसके चोटे-चोटे डायलोग या चोटे-चोटे करेक्टर देखोगे, भूल रहेंगे, तो हमको जो भी पढ़ना है, वो स्टोरी की तरह पढ़ना है, और अब ये पूरे 10 है, मैं 10 को नहीं बता हूँगा, आपको पढ़ने का तरीका मतारा हूँ कैसे, जैसे मालो ठीक है, अब देखे, इसको याद करने के लिए थोड़ी दिमाग लगाओ, जैसे मालो है भुख्मरी, गरीबी, स्वास, सिच्छा, महिलाए, सफाई, उर्जा, तो किसी भी देश के लिए सबसे बड़ी समस्या गरीबी ही होती है, सबसे बड़ी समस्या, अगर मालो एक आदमी है, जो गरीब है बिलकुल, और कुछ नहीं कर पाए, तो सबसे पहले हमें उसकी गरीबी खतम करने है, फिर जब गरीबी खतम हो जाएगी, थोड़ी बहुत सही कि यह एकशा खाना काई बेसिक नीट के बाद दूसरी बेसिक नीटों की खाना सबसे खराब गरीबी उसके वाद सबसे खराब भुख परी तो सबसे पहले आम उसकी गरीबी दूर करेंगे अब आप दिमाग में एमेजियन करो क्या होगा किसी आदमी को अंदर आपको सुथा करना हो तो आप क्या करोगे सबसे पहले उस आदमी की गरीबी खतम करोगे फिर उसे अच्छा खानत होगी पहले तो बाई उल्टा सीथा कुछ खाता रहा होगा फिर उसे कम से कम पौश्टी कहार मिले लगेगा तो सिर आप क्या करोगे उसके स्वास्त को overall भाई उसका BP, कैसे उस स्वास्त रहे पहले गरीबी फिर खाने की समस्य को खतम करोगे फिर उसका स्वास्त कि उसकी हाइट उसका मोटापा सब कुछ देखोगे जब यह सब हो जाएगा तो आपकी उस पर ध्यान दोगे उसकी सिच्छा पर तो देखिए एक सीरीज है यह अब हो नहीं है ठीक हा फिर मुझला तो ये पांचवाँ है अब पांचवे का साइन ऐसे होता है तो इससी तरह हिस्तरीका होता है तो पांचवा ज्याद कर लिये अब इस तरह मैं पूरे कर दों कर सकता हूँ तो हम लोगों को नहीं एक सीज समझ नहीं है कि इसके पीछे क्या इस्टोरी रही होगी उसी स्टोरी को अगर हमने समझ लिया तो हमें फैक्ट नहीं भूलेगी जैसे कुछ और फैक्ट है मालेजे अब देखिए आप दिन फर पढ़के जाओ इसको दिन फर पढ़ो लेकिन जब एज़ा मां आएगा ना दो तीम महीने बाद तो सब कर निया किया था यह था यह था जितना पिजिए प्रेसर होता है उस पर बहुत कर जाता है इसको पढ़ते ही स्वाइगे रखो खो कि आपको यह था यह करेगा तो क्यों ना कुछ यह कि इस च्तोरी बना ले जैसे मैंने इस स्टोरी के पनाई की 22 मार्च होली हो थी मार्च से मेंंत पानी या मैंने सोचा था अप्रेल से ए और एसे बाइस माई को जानवर देखो बहुत कम हो जाते हैं क्योंकि बहुत गर्मी होती है तो जैल इस तरह आप अपने दिमाग में की स्टोरी बनाकर फैक्टों को याद कर सकते हैं हमेशा अपनी मिर्स कई जागे काम आते हैं तो आपको थोड़ी अपना दिमाग क्या करना है तो इस तरह हमें अपने दिमाग को लेकर चलना है अपने दिमाग को लेकर आपको चीजे समझनी है दिमाग को तेज करना है तो फिर मैं आपको बोलना चाहूंगा सफलता के लिए पढ़ाई नहीं ज़रूरी पढ़ाई से अदर ज़रूरी है कि पढ़ाई कैसे कर रहा है मैं कम समय होने के कार जितना बता सकता था मैंने बताया अगर आपको कोई और जानकारी लेनी हो तो नीचे दिये गए टेलीग्राम लिंक से आप मुझे से जोड़ सकते हैं या मुझे इमेल कर सकते हैं इसी सम्मंदित में मैंने एक दूसरी वीडियो भी बनाई है जिसमें मैंने उन गलतियों का विश्वत चर्चा की है जो गलतिया समानेता लोग करते हैं क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो नई बच्चे सुरुवात कर रहे हैं ओ गलतियां दूसरों की गलतियों से सीख लें और खुद गलती ना करें धन्यवाद नमस्कार